हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज जो मैं वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, इस वीडियो में मैं आपको सीनियर Sr.cctc जो कि रेलवे में कॉमर्शियल की एक पोस्ट है, कॉमर्शियल डिपार्टमेंट की पोस्ट है, जो कि लेवल फाइव में होती है, उसको फर्स्ट increment के बाद क्या सैलरी मिलती है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो आप जैसा देख सकते हो कि ये जनवरी 2024 की salary slip है, जिसमें कि मेरा फर्स्ट increment लग गया है। तो आपको फर्स्ट increment के बाद की जो भी डिटेल्स है वो मैं यहाँ पर बता देता हूँ, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। आप अगर आ, तैयारी कर रहे हैं या जिस भी तरीके से, ये आपको किसी न किसी तरीके से हेल्प ही करेगी। तो चलिए, ये जनवरी 2024 की मेरी salary slip है। मेरा नाम है Adarsha Choudhary, मैं हूँ सीनियर Sr.cctc पोस्ट पर। अभी मैं काम कर रहा हूँ बुकिंग में। बुकिंग क्या है, जिसमें कि मैं यूटीएस काउंटर पर काम कर रहा हूँ। यूटीएस काउंटर पर जनरल टिकट सेल का मेरा आ, काम है, ठीक है। तो आ, इसमें मैं आपको आ, अपनी पोस्ट बताता हूँ कॉमर्शियल डिपार्टमेंट की। ये पोस्ट थी लेवल, level 5 की, जो कि जब ज्वाइन हम करते हैं तो इसका basic pay होता है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये, और सारी जो सैलरी कैलकुलेट होती है वो उनतीस हज़ार दो सौ रुपये पर ही कैलकुलेट होती है। लेकिन अब मेरा फर्स्ट increment लग गया जनवरी से, तो मेरा basic pay जो है वो बढ़ चुका है, तो वो भी मैं आपको सारा दिखा दूंगा। यहाँ पर मैं आपको अपना बाकी डिटेल्स अगर बताऊँ तो देखो, ज्वाइन मैंने सत्रह मई 2023 को किया था। ये तारीख वो होती है जब आप ट्रेनिंग में जा, जाने के लिए, जो आपका ट्रेनिंग का बैच जिस दिन से स्टार्ट होता है, जिस पे आप ट्रेनिंग के लिए जाते हो, वो डेट ही आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग होती है। तो हमारा सत्रह मई से हुआ था, लेवल फाइव की ये जॉब है। और देखिए basic pay अब कितना हो चुका है, तीस हज़ार एक सौ रुपये। किधर से आया है ये, पहले जो था उनतीस हज़ार दो सौ रुपये, यानी कि प्लस नौ सौ रुपये आपका basic pay में हो गया है, जिसका असर सारे allowances पे पड़ता है और ओवरऑल सैलरी पे ये काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हो जाता है, ठीक है। और अगर आप आ, बाकी डिटेल आपको मैं बताऊं तो इसके लिए हमको नीचे आना पड़ेगा। तो देखो ये लीव बैलेंस भी आपकी salary slip में दिखता है, जनवरी की सैलरी इकतीस दिन के वर्किंग, और जो ग्रॉस पे बना है ये है साठ हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये। लेकिन जो आपकी रियल अर्निंग है वो इससे भी ज़्यादा है, वो मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन जो आपके ग्रॉस सैलरी जो बनी वो मेरी इतनी बनी है जनवरी, जनवरी माह के लिए। तो चलो basic pay जो है वो उनतीस हज़ार दो सौ से बढ़ के अब तीस हज़ार एक सौ रुपये हो गया। डियरनेस अलाउंस जो है ये अभी मिल रहा है फोर्टी सिक्स परसेंट, लेकिन हर बार क्या होता है जनवरी और जुलाई में डियरनेस अलाउंस कैलकुलेट होता है और लगभग चार परसेंट का इंक्रीज महंगाई में के अनुसार होता है। तो उम्मीद अभी ये है कि जनवरी में भी ये चार परसेंट बढ़ने वाला है, तो ये जाकर के बाद में पचास परसेंट हो जाएगा। और जब ये चार परसेंट का डिफरेंस जो अभी आ रहा है ये एरियर के रूप में मिलेगा, जो भी रुका हुआ अमाउंट जब बाद में दिया जाता है तो उसको एरियर बोलते हैं। तो ये रियल में और बढ़ जाएगा। तो जब सारा एरियर डीए का आ जाएगा तो वो भी मैं आपके लिए एक बार बना दूंगा। तो ये अभी फोर्टी सिक्स परसेंट के हिसाब से मिल रहा है, तो ये आपका डियरनेस अलाउंस हो जाता है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो है ये क्या होता है, जैसे कि मैं मुंबई में पोस्टेड हूँ तो मुंबई में छत्तीस सौ रुपये ट्रांसपोर्ट अलाउंस का बेसिक है, प्लस इसमें डीए भी जुड़ता है। डीए जैसे 46% है तो 3600 का 46% जोड़ करके बावन सौ छप्पन रुपये जो मुझे मिला, ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस वो नहीं है जो आपको ड्यूटी के दौरान आप ट्रेन में चलते हो वो मिलता है, वो होता है ट्रैवलिंग अलाउंस। ये है ट्रांसपोर्ट अलाउंस, यानी कि बेसिकली ऐसा समझो ऑफिस से आप घर जाते हो, घर से ऑफिस आते हो, ये उसके लिए जो मिलता है ये वो है transport allowance. Night duty allowance तेईस सौ नौ रुपये मिला है। इसमें मैं आपको एक कैलकुलेशन के लिए बता देता हूँ बस कि देखो ये जो मिलता है ना नाइट ड्यूटी अलाउंस, ये होता है पिछले मंथ का, यानी दिसंबर में जो मैंने ड्यूटी करी थी उसका नाइट ड्यूटी अलाउंस जनवरी की सैलरी में आता है। तो दिसंबर में तो मेरा basic pay उनतीस हज़ार दो सौ था और basic pay का अंतर नाइट ड्यूटी अलाउंस के यूनिट कैलकुलेट करने के लिए जो प्राइस होता है उस पर भी होता है। तो ये दो सौ तेरह रुपये के प्राइस से मुझे मिला है, लेकिन अगर जब इस, इस हिसाब से किया जाएगा तो ये बढ़ जाएगा। तो जनवरी में जो नाइट ड्यूटी करूँगा जिसकी सैलरी फरवरी में आएगी उसमें ये थोड़ा सा अमाउंट बढ़ के आएगा। यूनिट के हिसाब से बनता है, छः घंटा नाइट में ड्यूटी करो तो वो एक यूनिट बनता है और एक यूनिट का प्राइस दो सौ तेरह रुपये है। basic pay बढ़ा है तो ये भी थोड़ा सा बढ़ जाएगा, दो सौ बीस के लगभग हो जाएगा। एन एच ए जो है फोर्टी, चार सौ सतहत्तर रुपये है, ये अभी यही रहने वाला है, इसका increment नहीं, लेवल जब बढ़ेगा तब शायद ये बढ़ने वाला है, पर अभी तो ये चार सौ सतहत्तर रुपये ही रहेगा increment के बाद भी। तो ये है, तो ये जो एन एच ए मिला है ये पिछले मंथ जो प-, पिछले महीने पंद्रह तारीख के बाद का जो हॉलीडे आया होगा वो यहाँ पर मुझे मिला है। तो ये सबको मिला करके जो ग्रॉस वेतन बनता है वो ये बनता है साठ हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये। अब इसमें रिकवरी भी होती है, रिकवरी मतलब कुछ कटौतियाँ, तो वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। उसके पहले देखो जो छुट्टियाँ होती है ना, छुट्टी कितनी बची है वो भी दिखाता है। तो अभी मेरी ट्वेंटी टू छुट्टी, यानी कि <laughs> छुट्टी मतलब कि जो लीव जो, जो बैलेंस है, ये देखो ये लिखा है ना लीव बैलेंस ऑन, तो यहाँ तक जो मेरी लीव अभी बैलेंस है वो बाईस है। increment कब लगता है वो मैं अगर आपको बताऊँ तो देखो मिनिमम छः महीने की जॉब अगर आपकी हो जाती है उसके बाद जो भी तारीख पहले आएगी, या तो वो एक जुलाई होनी चाहिए या फिर वो एक जनवरी अगर होगी तो आपका increment लग जाता है। लेकिन अगर छः महीने नहीं हुए और एक जुलाई एक जनवरी आ भी गया तो आपका increment लगेगा, वो लगेगा कब, जुलाई में, इस तरीके से लगता है। तो मैंने सत्रह मई को ज्वाइन किया था तो जनवरी तक छः महीने हो गए थे, इसलिए increment लग गया। तो रिकवरी के बारे में अगर बताऊँ तो जो रेलवे एम्प्लॉय की इंश्योरेंस स्कीम होती है उसका तीस रुपये कटता है। न्यू पेंशन स्कीम में ये कटता है। ये क्या होता है, ये आपका जो बेसिक है, बेसिक प्लस डीए जो होता है उसका टेन परसेंट, ये दोनों का टेन परसेंट जो होता है वो ये होता है, ये कटता है टेन परसेंट, ये एनपीएस के लिए कटता है टीयर वन स्कीम। और प्रोफेशनल टैक्स महाराष्ट्र का दो सौ रुपये कटता है। और एलआईसी का जो टर्म इंश्योरेंस है, ये टर्म इंश्योरेंस पूरी तरीके से कॉम्प्लीमेंट्री, आप लेना चाहो तो लो, ना चाहो तो ना लो। कॉम्प्लीमेंट्री नहीं मतलब कि मजबूरी नहीं है इसको लेने की, नेसेसरी नहीं है ये। तो ये सात सौ पचहत्तर का मैंने ले रखा है। लेवल फाइव वाले को ये जो टर्म इंश्योरेंस है इसमें पच्चीस लाख का टर्म कवर मिलता है, ठीक है।
तो ये सात सौ पचहत्तर रुपये इसके कटते हैं। ये आप चाहो तो लो, चाहे तो ना लो। तो इस तरीके से जो टोटल रिकवरी मेरी हो गई वो हो गई चौवन सौ रुपये। यहाँ पर देखो चौवन सौ रुपये। इस तरीके से जो नेट पे मुझे मिला था वो देखिए, अभी वीडियो छोड़ के जाइएगा मत, आगे कुछ डिटेल और बता रहा हूँ जो ज़रूरी है। तो चौवन हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये ये मेरी इन हैंड सैलरी आप इसको कह सकते हो। लेकिन जो आपकी टोटल अर्निंग जो है रियल में वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखो आपके बेसिक प्लस डीए का टेन परसेंट सरकार आपके अकाउंट से काटती है, जो कि ये फोर थ्री नाइन फाइव मेरे केस में कटा है। इसमें चौदह परसेंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से डालती है आपके पेंशन अकाउंट में, जिसको एन पी एस अकाउंट बोलते हैं उसमें। इस तरीके से देखो छः हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये जो गवर्नमेंट डालती है अलग से आपके अकाउंट में आता है। अकाउंट मतलब एन पी एस अकाउंट में जाता है, जो आप कभी रिटायर होते हैं तो पेंशन के रूप में मिलेगा। तो वो ये टोटल ये मिला करके तो दस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये आपका हर महीने जमा हो रहा है। और ये जो टर्म इंश्योरेंस का सेवन सेवन फाइव रुपीज़ है ये टोटली कॉम्प्लीमेंट्री है, आप चाहे तो ना ले ना तो ना ले। तो अगर नहीं लेते हो आप तो अगर आपकी जो सैलरी मेरी इन हैंड सैलरी जो आई है five four seven one five, इसमें ये सेवन सेवन फाइव रुपीज़ को आप ऐड कर दोगे तो इस तरीके से देखो पचपन हज़ार चार सौ रुपये लगभग तो यहाँ पर आपकी इन हैंड सैलरी हो जाती। इस तरीके से अगर आप एन पी एस में जो गवर्नमेंट डालती उसको भी मिलाओगे तो ये ग्रॉस पे ये बना था और ये जो गवर्नमेंट चौदह परसेंट अलग से डालती, तो इस तरीके से जो आपकी कमाई हर महीने की है वो छियासठ हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये है। बहुत ही अच्छी सैलरी है दोस्तों। मुझे लगता है कि लेवल फाइव में अगर ज्वाइन करते हो और अगर आप गुड्स गार्ड नहीं हो तो ये बहुत अच्छी पोस्ट है। पोस्ट मतलब कि बहुत अच्छी सैलरी है। तो ये था मेरी सैलरी का पूरा डिटेल। मुझे लगता है जितने भी एस्पेक्ट मैं कवर कर सकता था वो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी लोग आप देख रहे हो, अगर आप खुद भी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो और अपनी salary slip मेरे तक पहुँचाना चाहते हो ताकि मैं काफ़ी लोगों को दिखा सकूँ, तो आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम पे मैसेज करने के लिए देखो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का है लिंक, वो ग्रुप को आप ज्वाइन करके वहाँ पे कुछ भी मैसेज करना, फिर मैं आपको पर्सनल मैसेज कर दूंगा। कुछ डाउट है आपको या कुछ मेरी मदद आपको चाहिए तो वो भी आप वहाँ पे वैसे ही कर सकते हो। बेसिकली मुझे अगर कनेक्ट करना चाहते हो तो उस ग्रुप के जरिए ही कर पाओगे। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best.